नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है सत्रह मार्च, शुक्रवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। लॉरेंस बिश्नोई द्वारा जेल के अंदर से दिए गए इंटरव्यू के बाद बैकफुट पर आई पंजाब पुलिस ने अपनी सफाई पेश की है। इंटरव्यू के दो दिन बाद गुरुवार को पंजाब पुलिस के डीजीपी गौरव यादव ने चंडीगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके स्थिति स्पष्ट करने की कोशिश की। लॉरेंस से जुड़े फैक्ट्स को सिलसिलेवार ढंग से रखते हुए डीजीपी ने दावा किया कि ये इंटरव्यू पंजाब के अंदर नहीं हुआ। डीजीपी ने अपने दावे को साबित करने के लिए 9 मार्च, 14 मार्च और 16 मार्च की लॉरेंस की फोटोज भी मीडिया के सामने पेश की। बठिंडा जेल और तलवंडी साबो कोर्ट में पेशी के दौरान ली गई इन फोटोज में लॉरेंस शॉर्ट हेयर कट और ट्रिम दाढ़ी में नजर आ रहा है, जबकि 14 मार्च को एक टीवी चैनल पर जारी इंटरव्यू में उसकी दाढ़ी बढ़ी हुई थी और सिर के बाल भी लंबे थे। राजस्थान के यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल ने दिव्या मदेरना की ओर से सदन में उनको लेकर दिए बयान पर सधा हुआ जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि जो आपने फरमाया मैं कोई बुरा नहीं मानता, मेरे प्रति मन में कोई कुंठा हो तो निकाल दीजिए, कोई बात मन में मत रखिएगा। जोधपुर विकास प्राधिकरण की कोई फाइल मेरे पास नहीं आती है क्योंकि मैं उसका अध्यक्ष नहीं हूँ। जयपुर विकास प्राधिकरण की फाइल मेरे पास इसलिए आती है क्योंकि मैं उसका अध्यक्ष हूँ। गौरतलब है कि दिव्या मदेरना ने धारीवाल पर आरोप लगाए और कहा कि मेरी विधानसभा ओसियां में पिछले चार साल में किसी भी सड़क का निर्माण नहीं किया गया। राजस्थान विधानसभा में इस सत्र में right to health bill pass किया जाएगा। विधानसभा की प्रवर समिति और बिल का विरोध करने वाले संगठन स्टेट ज्वाइंट एक्शन कमेटी के सदस्यों की चर्चा के बाद इस बिल के फाइनल मसौदे को मंजूरी दी गई है। संभावना है कि 23 मार्च तक इस बिल को सदन में रखकर मंजूरी दे दी जाएगी। हालांकि प्राइवेट हॉस्पिटल संचालकों का एक धड़ा अब भी इस बिल के विरोध में है। इन प्राइवेट हॉस्पिटल के संचालकों ने सरकारी योजनाओं के तहत इलाज की सुविधा बंद करने की चेतावनी दी है। ज्वाइंट एक्शन कमेटी के चेयरमैन डॉक्टर सुनील चुग का कहना है कि हमारी जो मांगे और सुझाव थे वो सरकार ने बिल में शामिल कर दिए हैं। ऐसे में अब विरोध का कोई मतलब ही नहीं बनता। जयपुर एसीबी ने साठवें दिन गुरुवार को एसओजी के एडिशनल एसपी दिव्या मित्तल घूसखोरी प्रकरण में चालान पेश कर दिया है। ग्यारह हजार पाँच सौ पन्नों के इस चालान को एसीबी कोर्ट द्वारा आज शुक्रवार को जांचा जाएगा। इधर इस मामले में फरार बर्खास्त कांस्टेबल सुमित की एसीबी सरगर्मी से तलाश कर रही है। एसीबी के एडीपी एसएन सितारा ने बताया कि जयपुर एसीबी के डीएसपी मांगीलाल चौधरी ने चालान पेश किया। इसके बाद एसीबी कोर्ट में चालान पेश कर दिया गया। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया के नेतृत्व में भरतपुर में कलेक्ट्रेट घेराव की कोशिश की गई। पूनिया और भाजपा कार्यकर्ताओं ने बैरिकेड तोड़ दिए और कलेक्ट्रेट में घुसने का प्रयास किया। पुलिस ने वाटर कैनन से भी भीड़ को रोकने की कोशिश की। इसके बाद पूनिया समेत कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर तीन बसों से भाजपा दफ्तर छोड़ा गया। गुरुवार शाम चार बजे के करीब पूनिया के नेतृत्व में कलेक्ट्रेट घेराव के लिए ट्रैफिक चौराहे से कूच किया गया। इससे पहले दोपहर दो बजे शहर के यातायात चौराहे पर सभा का आयोजन किया गया था। सभा में बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया सहित सांसद रंजीता कोली, भरतपुर जिलाध्यक्ष जगत सिंह समेत कई नेता मौजूद रहे।
कर्नाटक में इकतालीस साल की महिला ने 36 साल उम्र बताकर शादी की। बाद में उसकी उम्र पता चलने पर पति ने धोखाधड़ी और तलाक का केस दर्ज कर दिया। कर्नाटक हाईकोर्ट ने इसे धोखाधड़ी मानते हुए दोनों का तलाक करा दिया। मामला साल 2014 का है। महिला के घर वाले लड़के के घर रिश्ता लेकर गए थे। उन्होंने बेटी की उम्र 36 साल बताई थी। दोनों की शादी हुई। इसी बीच पति को पता चला कि महिला लंबे समय से किसी लाइलाज बीमारी से पीड़ित है। ये बात उसने शादी के पहले नहीं बताई थी। पति ने पत्नी और उसके परिवार वालों से पूछा तो बीमारी का पता चला और ये भी जानकारी हुई कि शादी के समय पत्नी की उम्र 36 नहीं बल्कि इकतालीस साल थी। पत्नी उससे पाँच साल बड़ी है। bikaner में वेटरनरी विश्वविद्यालय का षष्ठम दीक्षांत समारोह 21 मार्च को मंगलवार को विश्वविद्यालय के परिसर में सुबह साढ़े ग्यारह बजे से आयोजित किया जाएगा। कुलपति प्रोफेसर सतीश के गर्ग ने बताया कि माननीय कुलाधिपति एवं राज्यपाल कलराज मिश्र दीक्षांत समारोह की अध्यक्षता करेंगे। डॉक्टर बी एन त्रिपाठी उप महानिदेशक भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली दीक्षांत समारोह के विशिष्ट अतिथि रहेंगे। इस दीक्षांत समारोह में तीन सौ इकतीस विद्यार्थियों को स्नातक, छियानवे को स्नातकोत्तर एवं चौंतीस विद्यार्थियों को विद्या वाचस्पति की उपाधि प्रदान की जाएगी। कुल अठारह मेधावी विद्यार्थियों को स्वर्ण पदक, एक विद्यार्थी को कुलाधिपति स्वर्ण पदक और एक एक विद्यार्थियों को रजत एवं कांस्य पदक से विभूषित किया जाएगा। एआईएमआईएम राजस्थान में 30 से 40 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। इसको लेकर प्रदेश में जमीनी स्तर पर तैयारी चल रही है। प्रदेश में हर बिरादरी से पार्टी को भरपूर समर्थन मिल रहा है। खान गुरुवार को झुंझुनू में चूरू बाईपास रोड पर पार्टी के कार्यालय के उद्घाटन में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि पार्टी को झुंझुनू में भरपूर समर्थन मिल रहा है। हमारा एक ही मकसद है कि हर बिरादरी को इज्जत, सम्मान और हिस्सेदारी मिले। यहाँ से पार्टी हर हाल में चुनाव लड़ेगी। जमील ने कहा कि हमारी पार्टी झुंझुनू में पहले से ही जमीन स्तर पर काम कर रही है। अब पार्टी के कार्यकर्ता घर घर जाकर लोगों को पार्टी से जोड़ेंगी। उदयपुर में कोर्ट के आदेश को फाड़कर फेंकना एक युवक को भारी पड़ गया। सरकारी दस्तावेजों को नुकसान पहुंचाने पर राजकार्य में बाधा के मामले में कोर्ट ने युवक को जेल भेज दिया। जानकारी के अनुसार मंगलवार को न्यू आरटीओ राजेंद्र नगर का अभिमन्यु सिंह हाड़ा के घर कोर्ट से एक कर्मचारी उसकी कार का कुर्की आदेश लेकर पहुंचा, जिस पर आरोपी ने सरकारी कर्मचारी से हाथापाई करते हुए आदेश को फाड़कर उसके मुंह पर फेंक दिया। बाद में कहने लगा कि मैं न्यायालय और पुलिस से नहीं डरता। इसके बाद आदेश लेकर पहुंचे कर्मचारी ने सुखेत थाने में आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज करवाया। पुलिस ने आरोपी अभिमन्यु सिंह हाड़ा को गिरफ्तार करते हुए गुरुवार को कोर्ट में पेश किया, जहां से पीसीपीएनडीटी कोर्ट के अतिरिक्त न्यायिक मजिस्ट्रेट ने आदेश देते हुए आरोपी को पंद्रह दिन न्यायिक अभिरक्षा में भेजा है। महाराष्ट्र के डेप्यूटी सीएम देवेंद्र फडणवीस की पत्नी अमृता फडणवीस ने मुंबई में एक महिला डिजाइनर के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। अमृता का आरोप है कि उसने अपने पिता के खिलाफ दर्ज आपराधिक मामले को खत्म करने के लिए एक करोड़ रुपए की रिश्वत देने की पेशकश की, साथ ही उन्हें साजिश करके फंसाने की धमकी भी दी। डिजाइनर का नाम अनिक्षा है।
अमृता ने कहा कि 18 और 19 फरवरी को अनिक्षा ने अनजान नंबर से अपने वीडियो क्लिप, वॉइस नोट्स और मैसेज भेजे थे। इसके जरिए उसने अमृता को धमकाने की कोशिश की थी। अमृता ने 20 फरवरी को एफआईआर दर्ज कराई। इस पर पुलिस ने डिजाइनर और उसके पिता के खिलाफ साजिश रचने और भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम के तहत केस दर्ज किया है। ये मामला मीडिया में अब आया है। राजस्थान के नगरीय विकास मंत्री शांति धारीवाल ने गुरुवार को विधानसभा में कहा कि जयपुर के आगरा रोड पर इकोलॉजिकल जोन में बसी कॉलोनियों का मामला सर्वोच्च न्यायालय में विचाराधीन है। धारीवाल ने प्रश्नकाल में विधायक रफीक खान के सवाल के जवाब में ये जानकारी देते हुए बताया कि 12 जनवरी 2017 को जोधपुर उच्च न्यायालय ने आदेश जारी किया था कि इकोलॉजिकल जोन में पट्टे नहीं दिए जा सकते। उन्होंने बताया कि इस क्षेत्र में वर्ष 2017 से पहले सैंतीस इकोलॉजिकल जोन में पट्टा दिया गया था। उन्होंने स्पष्ट किया कि उच्च न्यायालय की रोक के बाद लंबित योजनाओं में पट्टे नहीं दिए जा सकते। एसीबी कोटा ने परिवादी से एक लाख रुपए मांगने के मामले में बुधवार को एमबीएस अस्पताल में तत्कालीन मेल नर्स सैंपलिंग व ईएसआई डिस्पेंसरी में कार्यरत नर्सिंग ऑफिसर भंवर सिंह हाड़ा को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी ने परिवादी को कोविड 19 सैंपलिंग से हटाकर जेकेलोन हॉस्पिटल में संविदा पर लगाने के लिए तत्कालीन सीएमएचओ कोटा के लिए एक लाख रुपए की मांग की थी। एसीबी कोटा के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक विजय स्वर्णकार ने बताया कि परिवादी बोरखेड़ा फ्रेंड्स कॉलोनी के वसीम खान ने एसीबी कार्यालय में एक फरवरी को 2021 में लिखित शिकायत दी थी। राजस्थान के परिवहन राज्य मंत्री बृजेंद्र ओला ने गुरुवार को विधानसभा में कहा कि bikaner में सरदार पटेल आयुर्विज्ञान महाविद्यालय के सामने अगर बसों का ठहराव हो रहा है तो उसकी जांच करवाकर उन्हें वहां से हटवाया जाएगा। साथ ही ये भी सुनिश्चित करवाया जाएगा कि बसें अपने निर्धारित स्थान पर ही ठहराव करें। ओला ने प्रश्नकाल में एक सवाल के जवाब में ये जानकारी देते हुए बताया कि आयुर्विज्ञान महाविद्यालय bikaner के सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक व आंखों के अस्पताल के सामने निजी बसों के अस्थायी अथवा स्थायी ठहराव नहीं है। उन्होंने बताया कि इस विभाग ने मुख्य अस्पताल के पास अस्थायी ठहराव के लिए कोई आदेश भी जारी नहीं किया है। राजस्थान में अगर आपके घर में शादी है और मैरिज होम, हलवाई और बैंड के साथ आपको दूल्हा दुल्हन का बर्थ सर्टिफिकेट यानी जन्म प्रमाण पत्र भी तलाशना होगा। दरअसल धौलपुर जिले में बाल विवाह पर अंकुश लगाने के लिए जिला प्रशासन ने शादी कार्डों पर दूल्हा दुल्हन की जन्मतिथि भी अंकित कराने के निर्देश दिए हैं। धौलपुर जिला प्रशासन ने जिले में सभी प्रिंटिंग प्रेस वालों के लिए जरूरी कर दिया है कि शादी के निमंत्रण पत्र को मुद्रित करने से पहले वर वधु की आयु के प्रमाणित दस्तावेज प्राप्त करें। राजस्थान में अवैध वाहन संचालन को लेकर स्थिति गंभीर है। हर सड़क पर बेरोक टोक नियमों का उल्लंघन करती अवैध बसें दौड़ रही है। उन्हें ना तो यात्रियों की जान की परवाह है और ना ही नियमों के पालन की। प्रदेश में अवैध वाहनों के खिलाफ शुरू किए गए संयुक्त जांच अभियान के तहत परिवहन विभाग, पुलिस और रोडवेज निगम की टीमें जांच के लिए निकली तो हर तरफ अवैध बसें दौड़ती नजर आई। टीमों ने कई बसों को जब्त कर लाखों रुपयों का जुर्माना वसूल किया है। जानकारी के अनुसार sriganganagar डिपो क्षेत्र में बारह वाहनों का चालान कर तीस हजार, चित्तौड़गढ़ में तीन बसों का चालान कर तीस हजार, अनूपगढ़ डिपो में चार बसों का चालान कर चौवालीस हजार, वैशाली नगर में दो बसों को सीज कर दो हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।